Hello everyone, in our mental health nursing या फिर psychiatric nursing जिसको हम बोल सकते हैं, इसके अंदर हमने हमारा जो फोर्टीन चैप्टर था that is the legal issues in the mental health nursing, ये चैप्टर हमने क्या कर लिया था, अपना कंप्लीट कर लिया था। तो आज हम इस चैप्टर के बारे में अपना एक ओवरव्यू सा लेंगे कि हमने इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ा था। तो मैं आज आपको शॉर्ट में सब कुछ बताती हूँ कि हमने इस चैप्टर के अंदर क्या क्या चीज़ें पढ़ी हैं। सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था हमारा the Indian mental health act से स्टार्ट किया था। ये एक्ट कब आया था हमारा? नाइनटीन एटीन सेवन के अंदर आया था। लेकिन इसके एफर्ट्स कब लिए गए थे हमारे? अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी थ्री के अंदर इसको क्या किया गया था, एक्ट में लिया गया था। और इसको किस नाम से फिर रिप्लेस कर दिया गया था? The Indian नुलेंसी एक्ट से फिर इसके नाम को क्या कर दिया था, रिप्लेस कर दिया गया था। कब? नाइनटीन ट्वेल्व के अंदर। इसका रीज़न क्या था, ये एक्ट आया था जो हमारा, इसका रीज़न क्या था कि जो स्टिग्मा है हमें उस स्टिग्मा को क्या करना है, रिमूव करना है। और जो मतलब मेंटली इल पर्सन को पहले क्या मानते थे, एक धब्बा मानते थे, उनको स्टिग्मा मानते थे कि इन्होंने कुछ ऐसे अपराध किए जिनके कारण ये क्या हो गए, मेंटली इल हो गए। तो इस चीज़ को क्या करना था, इस स्टिग्मा को दूर करना था और रीज़न बताना था कि मेंटल अनहेल्दी होने का रीज़न क्या है और इसका हम क्या कर सकते हैं, प्रॉपर ट्रीटमेंट कर सकते हैं। और प्रोटेक्ट फ्रॉम इग्नोरेंस, और जो मेंटली इल पर्सन को इग्नोर करते थे, उनको कोई ट्रीटमेंट नहीं देते थे, इससे भी उनको क्या करना था, प्रोटेक्ट करना था। ये हमारा एक्ट इसी की वजह से क्या किया गया था, चलाया गया था। इसके अंदर क्या थे हमारे टेन तो चैप्टर्स आते हैं और नाइन्टी एट क्या आते हैं, सेक्शंस आते हैं। तो हम चैप्टर्स में पढ़ेंगे, थोड़ा ब्रीफ ब्रीफ में पढ़ेंगे कि कौन से चैप्टर में हमारा क्या क्या आता है। फर्स्ट चैप्टर में आती है हमारे सम इन्फॉर्मेशन और डेफिनेशन। इसके अंदर हमारा क्या इंक्लूड किया जाता है, कुछ इन्फॉर्मेशन और डेफिनेशन। फिर आता है हमारा चैप्टर सेकंड, इसके अंदर establishment of central and state authorities आती है हमारी। फिर आता है हमारा चैप्टर थर्ड, इसके अंदर गाइडलाइंस आती है related to the maintenance of psychiatric hospital की हमें psychiatric हॉस्पिटल या फिर nursing homes, nursing psychiatric homes बनाने से पहले कौन सी ऐसी गाइडलाइंस होती है जिनको क्या करना होता है, फॉलो करना होता है। ये कहाँ पे आती है हमारे चैप्टर नंबर थर्ड में। फिर हम पढ़ेंगे हमारा चैप्टर नंबर फोर्थ, इसके अंदर आते हैं हमारे एडमिशन के प्रोसीजर। ठीक है, एडमिशन के प्रोसीजर्स, कैसे पेशेंट का एडमिशन करना है, ठीक है, कौन कौन से हमें जो भी डॉक्यूमेंटेशन है कंप्लीट करवाने हैं। तो एडमिशन भी हमारा डिफरेंट टाइप्स का होता है, जैसे वॉलेंट्री बेसिस हमने पढ़ा था जिसमें पर्सन क्या होता है, खुद की इच्छा से एडमिशन करवाता है, इनवॉलेंट्री उसके फैमिली मेम्बर्स, रिलेटिव्स, अथॉरिटी या फिर कोई ऑर्डर देते हैं पेशेंट को कि उसको क्या ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट है, इसलिए उसको क्या करवाते हैं, हम एडमिट करवाते हैं। ये हमारा फोर्थ चैप्टर में एडमिशन प्रोसीजर। फिफ्थ चैप्टर में हमारा आता है डिस्चार्ज का प्रोसीजर। तो इसके अंदर वही डिस्चार्ज के भी डिफरेंट टाइप्स है, जैसे voluntary discharge, involuntary discharge, admitted by police, किसी पुलिस ने एडमिटेड करवाया तो उस पर्सन का डिस्चार्ज, या फिर मेंटली इल प्रिजनर जो कैदी होते हैं वो मेंटली अनहेल्दी हो जाते हैं तो उनका डिस्चार्ज। ये क्या होते हैं हमारे फिफ्थ चैप्टर के अंदर आते हैं। और एक लीव ऑफ एब्सेंस भी इसके अंदर आता है, जिसको पहले हम क्या टर्म देते थे, पैरोल। इसके अंदर क्या होता है, पर्सन को, कोई पर्सन है उसका क्या लॉन्ग टर्म तक कोई ट्रीटमेंट चलना है तो हम क्या कर सकते हैं, उसके फैमिली मेम्बर्स या रिलेटिव्स या पर्सन खुद चाहे तो क्या कर सकता है, थोड़े टाइम के लिए उसके घर में कोई फंक्शन है या फिर कोई सेलिब्रेशन है तो उस पर क्या कर सकता है, लीव लेके वो क्या कर सकता है, अपने घर पर जा सकते हैं। मैक्सिमम कितने डेज़ के लिए लीव होती है, सिक्सटी डेज़ के अंदर। और सिक्सटी डेज़ के बाद हम क्या करना होता है, उस पर्सन को वापस क्या होना होता है, mental health जो सेटिंग है उसके अंदर आना होता है। अगर वहाँ पे आके वो आने के लिए विलिंग नहीं है तो उसको फिर भी क्या किया जाएगा, फोर्सफुली वहाँ पर लाया जाएगा ताकि कंटिन्यू उसका ट्रीटमेंट चला सके और उसकी हेल्थ को हम क्या कर सके, क्योर कर सके। तो लीव ऑफ एब्सेंस हमारे किसमें आती है, चैप्टर फिफ्थ के अंदर। फिर आता है हमारा चैप्टर सिक्स, इसमें आते हैं inquiry regarding the mental ill person की, जो इंक्वायरी करते हैं कि जो मेंटल इल पर्सन अगर उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, सीरियस है, वो अपनी प्रॉपर्टी वगैरह को खुद हैंडल नहीं कर सकता तो उसकी कस्टडी किसको दी जाए, कौन उसके प्रॉपर्टी को उसके एब्सेंस में क्या करेगा, मैनेज करेगा। ये हमारे किस में आता है, चैप्टर नंबर सिक्स में। फिर आता है हमारा चैप्टर नंबर सेवन, जिसमें आता है हमारा कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस की उसकी कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस को कौन पे करेगा, पर्सन खुद करेगा, उसके फैमिली मेम्बर्स करेंगे, ट्रीटमेंट का जो बिल वगैरह वो आता है। चैप्टर एट में protection of human rights of mental ill person, जो मेंटली अनहेल्दी पर्सन होते हैं उसके राइट्स को क्या करना, प्रोटेक्ट करके रखना और उनको ध्यान में रखते हुए उसको क्या देना, प्रॉपर ट्रीटमेंट देना। फिर आता है हमारा चैप्टर नाइन, इसमें क्या आता है, हमारी पेनल्टीज़ आती है। अगर कोई भी पर्सन के राइट्स को क्या करते हैं, फॉलो नहीं करते हैं, उनको ब्रेक डाउन करते हैं या फिर जो गवर्नमेंट्स के रूल्स हैं उनके अकॉर्डिंग हॉस्पिटल्स को नहीं चलाते तो उनको क्या दी जाती थी, पेनल्टीज़ लगाई जाती थी, फ़ाइन पे करना होता था उनको, ठीक है। फिर आता है हमारा चैप्टर टेन, इसके अंदर हमारे आते हैं क्लेरिफिकेशन ऑफ सर्टेन प्रोसीजर। कुछ भी प्रोसीजर अगर पर्सन के ऊपर कर रहे हैं तो उसके क्या होना चाहिए, क्लेरिफिकेशन होना चाहिए कि वो प्रोसीजर क्यों किया जा रहा है, पर्सन की हेल्थ पे क्या बेनिफिट है। जैसे ई सी टी, ई सी टी क्या होता है हमारा, इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी। अगर किसी पेशेंट पे ये प्रोसीजर किया जा रहा है तो इसके पीछे का क्या पर्पज़ है, क्या उद्देश्य है, तो इसकी एक प्रॉपर क्या होनी चाहिए, क्लेरिफिकेशन। तो ये हमारे क्या थे, टेन चैप्टर्स थे। फिर सेकंड हमने पढ़ा था the Indian नुलेंसी एक्ट। क्या पढ़ा था हमने, इंडियन नुलेंसी एक्ट, जो कब आया था हमारा नाइनटीन ट्वेल्व के अंदर। ये कहाँ से लिया गया था, derive from the English Lunacy Act eighteen ninety से लिया गया था। इसके अंदर हमारे कितने आते हैं, एट चैप्टर्स आते हैं। फिर इसको हमने रिप्लेस करके क्या नाम दे दिया, इंडियन नुलेंटिक असाइलम एक्ट। कब बनाया गया था ये, एटीन फिफ्टी एट में। फिर इससे नाम चेंज करके इसको क्या नाम दे दिया गया, the Indian Lunacy Act nineteen twelve. इसको क्या कर दिया गया, नाइन नाम दे दिया गया। इसके कितने चैप्टर्स हैं हमने बताया अभी, एट चैप्टर्स। तो देखिए इन चैप-, एट चैप्टर्स में क्या आता है हमारा, फर्स्ट चैप्टर उसमें सेम डेफिनेशंस आएगी, सेकंड में एडमिशन का प्रोसीजर्स, थर्ड में हमारा डिस्चार्ज और जो पैरोल लीव ऑफ एब्सेंस थी ना वो सब कुछ आएगा। फोर्थ में आते हैं हमारी गाइडलाइंस आती हैं, प्रोसीडिंग भाई आगे जो हमें प्रेसिडेंसी टाउन के अंदर वो चीज़ें आगे प्रोसीड करनी है या फिर उनके अंदर कुछ चेंजेस लाने, ये इनसाइड the town होती है chapter fifth, outside the town होती है। चैप्टर नंबर सिक्स में एस्टेब्लिशमेंट ऑफ असाइलम्स, असाइलम्स को बनाने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं तो वो हमें क्या करनी है, मेंटेन करनी है। चैप्टर सेवन में एक्सपेंस ऑफ लुनेटिक्स, जो लुनेटिक पर्सन है उनके एक्सपेंसेस कौन पे करेगा, पर्सन खुद करेगा या गवर्नमेंट पे करेगी, ये चैप्टर सेवन के अंदर। एट्थ के अंदर rules impose by the state government, state government ने कुछ रूल्स बनाए होते हैं और उनको हमें क्या करना होता है, फॉलो करना होता है। ये किस में आते हैं हमारे चैप्टर एट। तो जो हमारे इंडियन लुनेंसी एक्ट में कितने चैप्टर थे, एट। फिर आता था हमने थर्ड पढ़ा था हमारा the mental health act care bill two thousand thirty. ये किसके द्वारा, थर्टीन किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, हमारे राज्यसभा के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। कब, अगस्त नाइनटीन टू थाउजेंड थर्टी के अंदर। इसका अबोलिश किसने किया था, जो हमारा mental health act है नाइनटीन एटी सेवन के अंदर। इसको चेंज करके थोड़ा बहुत हमारा कौन सा लाया गया था, mental health care bill लाया गया था, ठीक है। सबसे पहले हमारा था इंडियन लुनेंसी एक्ट, फिर उसके बाद कौन सा चेंज करके लाया गया हमारा इंडियन mental health act, और इसके बाद फिर हमारा क्या आया था, ये हमारा the mental health care bill 2013 आया था। देखिए इस इस बिल के अंदर क्या था, क्यों चलाया गया था, इसके क्या रीज़न थे, to protect the right of the person with mental illness. कोई भी पर्सन है मेंटली अनहेल्दी है तो उसके राइट्स को मेनली प्रोटेक्ट करने के लिए क्या गया था, ये बिल चलाया गया था। इसके अंदर हमारे कितने चैप्टर्स आ रहे थे, सिक्सटीन चैप्टर आ रहे थे। तो देखिए सिक्सटीन चैप्टर में हमारे क्या क्या है, फर्स्ट चैप्टर में वही सेम सब में इंफॉर्मेशन डेफिनेशन, चैप्टर सेकंड में इसमें है decision regarding mental health care, कि पर्सन को कैसे mental health केयर देनी है उसके अकॉर्डिंग हमें क्या लेना है, एक अच्छा डिसीजन लेना है। थर्ड में एडवांस डायरेक्टिव, कि कोई भी एडवांस डायरेक्टिव का मतलब है कि पर्सन अपनी प्रॉपर्टी को कैसे क्या करेगा, हैंडल करेगा। जब वो अपना ट्रीटमेंट ले रहा है तो उस दौरान अपनी प्रॉपर्टी को वो कैसे हैंडल करेगा, किसी और को नॉमिनेटेड बनाएगा या खुद ही अपनी प्रॉपर्टी को हैंडल करेगा। चैप्टर फोर में नॉमिनेटिव रिप्रेजेंटेटिव उसका कौन होगा। चैप्टर फाइव में rights of the person, right है जो पर्सन के अधिकार उसको क्या करना है, फॉलो करना है। Chapter number six duty of government, government की क्या ड्यूटीज़ है उन पर्सन के प्रति जो क्या मेंटली अनहेल्दी है, जैसे वो अपना ट्रीटमेंट खुद नहीं ले पा रहे तो उसके लिए गवर्नमेंट क्या करेगी, उनको फाइनेंशियल हेल्प करेगी। सेवन चैप्टर में अंदर सेंट्रल mental health authority क्या है और चैप्टर एट में स्टेट, सेंट्रल लेवल पे अथॉरिटी और स्टेट लेवल पे अथॉरिटी आएगी। चैप्टर नाइन में फाइनेंस और अकाउंट को कौन हैंडल करेगा इन पर्सनस के या फिर कौन पे करेगा। चैप्टर नंबर टेंथ में mental health establishment, कौन mental हेल्थ बनाएगा। फिर आता है हमारा चैप्टर नंबर इलेवन। इसके बाद बाद आती है हमारी रिव्यू कमीशन की, जो पहले कमेटीज़ बना दी थी गवर्नमेंट ने स्टेट लेवल पे, जो जो रूल्स रेगुलेशन बनाए थे उनको टाइम टू टाइम क्या करते रहना है, रिव्यू करते रहना है, देखते रहना है कि पर्सन उनको फॉलो कर रहे हैं या नहीं। फिर आता है हमारा चैप्टर ट्वेल्थ। इसके अंदर हमने एडमिशन, ट्रीटमेंट एंड डिस्चार्ज का प्रोसीजर पढ़ा। चैप्टर नंबर थर्टीन में हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ the agencies की, एजेंसीज की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है रिगार्डिंग the person जो मेंटली हेल्दी अनहेल्दी पर्सन है। चैप्टर फोर्थ में रिस्ट्रिक्शन ऑफ डिस्चार्ज की कौन से ऐसे पर्सन है जिसके डिस्चार्ज पे क्या कर सकते हैं हम रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं कि पर्सन को क्या अभी प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं हुआ है लेकिन पर्सन क्या चाहता है, डिस्चार्ज लेना चाहता है, तो जो हमारा ऑफिसर है, मेडिकल ऑफिसर है, वो उसके डिस्चार्ज पर क्या लगा सकता है, रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। चैप्टर फिफ्टीन में हमारी आते हैं पेनल्टीज़, अगर अच्छे से फॉलो नहीं करेंगे तो फाइनेंशियल पे करना पड़ेगा। इसके अलावा जो कुछ भी हमारे मिसलेनियस बुक्स में आता है हमारे चैप्टर नंबर सिक्सटीन में। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम right, basic right of mental ill person and nursing responsibility. तो बेसिक राइट्स हमने पढ़े थे mentally healthy person, unhealthy person के क्या क्या होते हैं कि उसको अपने क्लोथ वेयर करने का अधिकार होना चाहिए, अपना खुद का पर्सनल स्टोरेज होना चाहिए, प्राइवेट पार्ट होना चाहिए जहाँ पर वो अपने जो भी आइटम्स हैं इंडिविजुअल स्टोरेज वो रख सके, अपनी खुद की पर्सनल प्रॉपर्टी का यूज़ करने का अधिकार होना चाहिए, कुछ अपनी मनी है वो क्या कर सकता है, अपने सामान को लेने के लिए वो क्या कर सकता है, एक्सपेंड कर सकता है, स्पेंड कर सकता है। अपने किसी भी रीजनेबल रीज़न से वो एक क्या कर सकता है, अपने फैमिली मेम्बर से कम्युनिकेट कर सकता है बाय मीडिया, टेलीफोन द्वारा या फिर लेटर रख के। वो जो person right to see visitors every day, जो विजिटर्स उनसे मिलने के लिए आ रहे हैं डेली उनसे मिल सकता है, उनको देख सकता है, ट्रीटमेंट ले सकता है, लीस्ट रिस्ट्रिक्टेड सेटिंग्स जो मैंने कल आपको एक्सप्लेन कर दिया था। Right to hold civil service status की कोई भी जॉब है उसको होल्ड करके रख सकता है, अपने ट्रीटमेंट के बाद उसको कंटिन्यू कर सकता है। Right to refuse E C T, E C T लेने से मना भी कर सकता है। लास्ट हमारा जो था the right to manage and dispose of property and execute wills, अपनी प्रॉपर्टी को खुद मैनेज कर सकता है, डिस्पोज कर सकता है या फिर जो बिल्स वगैरह उनको खुद पे वो कर सकता है। उसके बाद हमने क्या पढ़ी थी इसकी नर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी की पेशेंट के राइट्स को फॉलो करते टाइम नर्स की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। To protect patient right, patient के राइट्स को क्या करके रखना चाहिए, प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए, बचा के रखना चाहिए। Should be aware of this rights, उन राइट्स के बारे में उसको पता होना चाहिए, वो अवेयर होनी चाहिए। She should their procedure in the ward, और जब भी कोई प्रोसीजर हो रहा है वार्ड पर तो वहाँ पे वो क्या होनी चाहिए, प्रेजेंट होनी चाहिए, अवेयर होनी चाहिए उसके बारे में। और discussion this rights with the mental health team, और जो mental health टीम के अदर मेंबर्स हैं उनके साथ भी अपने राइट्स को क्या करना चाहिए, डिस्कशन करना चाहिए। I hope you all will understand about this chapter. तो read carefully from your books also.